पशुपति पारस के हिस्से एक भी सीट एनडीए अलायंस में नहीं मिली है और पशुपति पारस थोड़ी ही देर में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। अगली रणनीति क्या होगी इस पर चर्चा करेंगे। मेरे साथ इस वक्त राष्ट्रीय प्रवक्ता राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के हैं श्रवण अग्रवाल जी, और सवाल ये है कि पशुपति पारस आज क्या कुछ ऐलान करने वाले हैं?
नहीं, आज पार्टी ने उनको संसदीय बोर्ड की बैठक हुई थी लगातार दो दिन बैठ, उन्होंने पार्टी ने उनको अधिकृत कर दिया है। और हमारी पार्टी के साथ, जैसा आदरणीय पशुपति पारस जी ने कहा कि हमारी पार्टी के साथ अन्याय हुआ है, और हम लोगों ने आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से और आदरणीय गृह मंत्री जी अमित शाह जी से इंटरफेयर करने के कहा था कि आप इसमें इंटरफेयर कीजिए और पुनर्विचार कीजिए, जो मीडिया में बातें चल रही थी। और कल वह बातें क्लियर हो गई, कल वह बातें सीट शेयरिंग हो गई एनडीए में और हमको पूरी तरह से दरकिनार कर दिया गया। तो हमारी पार्टी का मानना है कि हमारे पीठ में छुरा भोंका भोंका गया है। बिहार से एक मंत्रिपरिषद में एक सदस्य है, आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के मंत्रिपरिषद में बिहार से आते हैं, उन्होंने हमारे पीठ में छुरा भोंका है, उन्होंने गलत फीडबैक दिया है। जो एनडीए को बिहार में और देश में निरंतर एनडीए को कमज़ोर कर रहा था, एनडीए को जिन्होंने लगातार नुकसान पहुंचाया, सारे देश ने देखा, मीडिया ने देखा और एनडीए ने देखा कि 2020 में भी एनडीए को बिहार में कमज़ोर किया, 2020 के बाद भी एनडीए को कमज़ोर किया, एनडीए जहां जहां लड़ी वहां वहां उम्मीदवार दिया, अभी राजस्थान में उम्मीदवार दिया भाजपा के खिलाफ, मध्य प्रदेश में उम्मीदवार दिया भाजपा के खिलाफ और उसको पुरस्कृत किया। और जो सबसे ईमानदार अलायंस है, जिन्होंने कहा था कि हम मरते दम तक एनडीए में रहेंगे, उनको तिरस्कृत किया गया। तो हमारा मानना है कि राजनीति का एक क्रूर और विभत्स चेहरा, निर्मम चेहरा देखने को मिला, जो वर्तमान राजनीति में इससे निर्ममता और क्रूरता का उदाहरण नहीं हो सकता कि सबसे ईमानदार अलायंस जो 2014 से आज तक पूरी ईमानदारी से हम एनडीए में थे, हमारे साथ बहुत बड़ा धोखा और बहुत बड़ा विश्वासघात हुआ है।
ठीक है श्रवण जी, क्या इस नाराजगी और इस धोखा जो आरोप लग, लगा रही है पशुपति पारस की पार्टी आरएलजेपी, इस धोखा के बाद इस्तीफा देंगे पशुपति पारस? आपको क्या लगता है ऐलान करेंगे आज पीसी में?
नहीं नहीं, वो तो बैठक चल रही है अंदर में और उन पे पूरा दबाव है, पूरे बिहार के पार्टी के कार्यकर्ताओं का, पूरे देश के पार्टी के कार्यकर्ताओं का, नेताओं पर उन पर भारी दबाव है और भारी रोष है, भारी गुस्सा है और सारे लोग आहत हैं एनडीए के इस फैसले से। और कुछ न कुछ आज बड़ा ऐलान आदरणीय पशुपति कुमार पारस जी कर सकते हैं।
क्या बड़ा ऐलान करेंगे, यही तो पूछ रही हूँ।
वो तो आप कुछ पल इंतजार कर लीजिए, अब एक घंटे की बात है, इंतजार कर लीजिए। आप लोग को बुलाया गया, आप लोग को सादरपूर्वक आमंत्रित किया है पार्टी ने।
और सवाल है, पिछले पिछले पीसी में उन्होंने कहा था कि वो हाजीपुर से चुनाव लड़ेंगे, अपने फैसले पर अडिग रहेंगे पशुपति जी?
अपने फैसले पर एकदम हिमालय के तरह अडिग है, जैसे हिमालय अडिग है वैसे पशुपति कुमार पारस जी भी अडिग हैं।
हाजीपुर से लड़ेंगे, पूरी चट्टानी एकता के साथ हम लोग अडिग हैं।
और अगर आप लोग चुनाव लड़ते हैं इस बार अपनी मर्जी से, मतलब अपने कार्यकर्ताओं के साथ, तो क्या उसी सीटों पर लड़ेंगे जिस जिस सीटों पर ljp रामविलास उतार रही है अपने कैंडिडेट्स को?
जिन्होंने हमारे साथ विश्वासघात किया है, हम औकात बता देंगे। हमारे साथ न्याय नहीं हुआ है और जनता अदालत, जनता मालिक के अदालत में हम जाएंगे। अंतिम न्याय चुनाव में पोल के दिन तो जनता मालिक करती है, न्याय तो जनता मालिक के हाथ में है। हमारे साथ अन्याय हुआ है। पूरे हाजीपुर में, पूरे बिहार में पशुपति कुमार पारस जी के प्रति एक अपार सहानुभूति का लहर बिहार में चल पड़ा है और उस सहानुभूति का लहर ऐसा सुनामी चल पड़ा है जो पोल के दिन देखने को मिलेगा। जो एनडीए का 40 का 40 बिहार में संकल्प था, उस संकल्प को धक्का और आघात पहुंचाया है एनडीए के कुछ नेताओं ने, कुचक रचकर, साजिश रचकर जो एनडीए का 40 का संकल्प था, वह संकल्प को लगता है एनडीए के कुछ नेताओं ने, एनडीए के कुछ अलायंस ने, लगता है पूरी साजिश के तहत कि एनडीए 40 बिहार में नहीं पहुंच सके, एनडीए को भारी नुकसान हो, इसीलिए पशुपति कुमार पारस जी को दरकिनार किया गया है।
हमसे बातचीत करने के लिए श्रवण अग्रवाल जो इस वक्त कह रहे हैं कि हमारे साथ विश्वासघात हुआ है, हाजीपुर से ही लड़ेंगे पशुपति पारस, लेकिन क्या वो मंत्रिमंडल से इस्तीफा देंगे, एनडीए से अलग होंगे, इस पर अभी भी सस्पेंस बना हुआ है। लेकिन जाहिर है चाचा और भतीजे की लड़ाई में चाचा की निराशा देखी जा रही है और कहीं ना कहीं पशुपति पारस से आगे और जीत की तरह इसे एक अटेनमेंट के तौर पर देख रहे हैं chirag paswan. अपने सहयोगी के साथ निधिश्री, ABP NEWS दिल्ली।